सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। जय श्री राम, राधे राधे, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब गाइस? एंड उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से अपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे। एंड आज आप सभी के लिए एक इम्पोर्टेंट सेशन जिसका जो टारगेट है वो है आपके एग्ज़ाम के लिए प्रीवियस ईयर पेपर को करना, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, प्रीवियस ईयर पेपर जो है वो आप सभी के लिए बहुत इम्पोर्टेंट रहता है, है ना। और <clears throat> डेफिनेटली हमें आ, ये भी आ, पता होना चाहिए कि लास्ट ईयर जो आपका पेपर आया था वो किस तरह से पूछा गया था और आप इसके अंदर कैसे बेहतर कर सकते हैं। तो वही टारगेट है हमारे आज के सेशन का। तो RRB clerk 2020 previous year paper है ये आपका, इसके इसे अपने प्रॉपरली कवर करेंगे, टारगेट करेंगे आपके एग्जाम के लिए। और आपको ये प्रॉपरली देखना है कि पेपर किस तरह से आया था, ठीक है। लास्ट ईयर जो पेपर आया था उसमें कॉन्सेप्ट अच्छे पूछे गए थे, जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पूछे गए थे आपके सारे कॉन्सेप्ट, लेकिन वर्डिंग थोड़ी टफ थी। Because of that is a memory based paper, तो वर्डिंग आपकी है वो मैंने अपनी अकॉर्डिंग रखी है, लेकिन आपको ये पता चल जाएगा कि पेपर में किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे और कैसे आप इसमें बेहतर कर सकते हो। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं, प्रॉपरली कवर करते हैं, और हो सके तो सेशन को शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि मैक्सिमम कैंडिडेट कवर कर पाएँ, टारगेट कर पाएँ। I am also verified educator on Unacademy, तो आप Unacademy में मुझे फॉलो कर सकते हो प्रोफाइल पर जाकर। और आपका पेपर जो हुआ था वो 20 फरवरी 2021 को हुआ था, memory based RRB clerk mains, ठीक है। Very good evening, very good evening everyone. तो पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था वीपीएन का मीनिंग या उसकी फुल फॉर्म। तो जल्दी से मुझे यहाँ पर आपको बताना है वीपीएन की फुल फॉर्म क्या होती है। मैं उतनी देर में आपको मीनिंग मीनिंग बताता हूं इसका। दैट इज ए नेटवर्क, किसी कंपनी का प्राइवेट नेटवर्क होता है जिसे आप क्या कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। जैसे इंडिया के अंदर कोई चीज़ बैन हो गई, मतलब इंडिया के अंदर अगर आप उस वेबसाइट को चलाते हो तो वो बैन है, ठीक है। आप चाहते हो कि उसे आपको एक्सेस करना है तो आप क्या कर सकते हो, अमेरिका के नेटवर्क के साथ जुड़कर आप उस वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हो। तो वो किसके थ्रू करोगे, वो करोगे वीपीएन के थ्रू, जिसे बोलते हैं virtual private network. Option number two आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा, उसे बोलते हैं हम virtual private network. Next question पूछा गया था ईपी रोम की फुल फॉर्म क्या है। वेरी सिंपल क्वेश्चन, आप आराम से कवर कर सकते हो। What is the full form of EP ROM? तो ईपी रोम की फुल फॉर्म है erasable programmable read only memory, जिसमें यूवी रेज के द्वारा आपके क्या किया जाता है, आ, आपके रोम के डाटा को इरेज किया जाता है यूवी रेज के द्वारा।
Next, dash is a type of malicious software that infect a computer and restrict user access it to until a ransom is paid. यहाँ पेड आएगा टू अनलॉक इट. जब तक आपकी आ, क्या नहीं होती, आ, कुछ अमाउंट आपकी नहीं दी जाती, मनी जो डिमांडेड है वो होती है, जब आप पैसा दोगे तब भी आपका कवर होगा। संकेत मेरे हिसाब से इजी था, वर्डिंग टफ मानूँगा यहाँ पर मैं, क्योंकि वो प्रॉपर वर्डिंग तो बाहर ही नहीं आती। तो कॉन्सेप्ट जो मेरे पास आए हैं ये सारी मैंने अपनी क्लास के अंदर डिस्कस किए हुए हैं, आपको मैंने टॉपिक वाइज क्वेश्चन करवाए हैं, उसकी प्लेलिस्ट दी हुई है, वहां पर वो सारी चीजें आपको मिल जाती हैं, ठीक है। तो जब देखो फिरौती, रैंसम का मतलब होता है फिरौती, तो उसके लिए आपका यूज हो जाएगा रैंसमवेयर, ठीक है। आपके पीसी के डाटा को हैक कर लिया जाएगा और ये बोला जाएगा कि भाई आप इतनी अमाउंट दो, जब तक आप वो अमाउंट नहीं देते आपको आपका डाटा नहीं मिलेगा। अगर आपने उसे एक्सेस करने की कोशिश की तो आपका डाटा क्या कर दिया जाएगा, करप्ट कर दिया जाएगा, इरेज कर दिया जाएगा। Next, which application is used to watch and play media stored on device? आपकी डिवाइस पर जो भी मीडिया है उसे प्ले करने के लिए कौन से सॉफ्टवेयर का आप यूज करते हो वो आपको बताना है। उदय यादव, मेरे रेगुलर सेशन आप कवर कर सकते हो, प्लेलिस्ट अवेलेबल है। अगर आप प्लस पर नहीं है, Unacademy प्लस पर मेरे से थ्योरी करना चाहते हो आरआरबी क्लर्क के लिए, तो आप Unacademy प्लस को ज्वाइन कर सकते हो ER10 code use करके। तो that is VLC media player, आप ये जनरली यूज करते होंगे अपने मोबाइल के अंदर भी, अपने लैपटॉप के अंदर भी, जिससे आप क्या कर सकते हैं, कोई भी वीडियो को प्ले कर सकते हैं, ठीक है। ऑडियो वीडियो को सुनने के काम आता है ये player. Next, according to IEC what is 1024 kibibyte is equal to, ये आपको बताना है। आसान रहेगा अभिषेक, अभी ना मैं आपको बता दूं नाबार्ड का एग्जाम हुआ है रिसेंटली, तो 20 आउट ऑफ 20 क्वेश्चन अपने सिलेबस में से आए हैं। मेरी क्लास के जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने दिया था, जिन्होंने रिव्यू दिया, एक कैंडिडेट 18 करके आया है आउट ऑफ 20, दूसरा कैंडिडेट 20 करके आया है आउट ऑफ 20। तो पूरा पेपर अपनी क्लासेस में से आया है, तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा नाबार्ड में, एंड होप फॉर आरआरबी में भी आपकी इसी तरह से रिव्यू आएंगे। आपका सही उत्तर होगा वन मीबी बाइट। अब ध्यान से देखिए, ये जो आपका कीबी बाइट है आपने पहली बार ही सुना होगा, आपने जनरली केबी सुना हुआ है, केबी that is kilo byte.
ये टर्मोलॉजी यूज होती है, बाइनरी नोटेशन है ये, बाइनरी नोटेशन के लिए हम इसे यूज करते हैं। तो ये बहुत कम कैंडिडेट का सही था लास्ट ईयर। तो आपका यहाँ पर कीबी बाइट में आएगा वन मीबी बाइट। अगर यहाँ मैं वन एम बी देता या वन मेगा बाइट देता तो क्या आप सही देते आंसर? नहीं, तब ये भी गलत था, वहां पर ऑप्शन में था, यहां पर सेट नहीं कर पाया। One M B is wrong answer, one mebibyte is right answer. ठीक है, next question, which of the following is not a system software? इनमें से कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है ये आपको बताना है। इनमें से कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है? That is M S Word, ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। ये आपका क्या है? Application software. शुभम आंसर होना चाहिए मेरे हिसाब से आपका, that is cash. Next question, which version of window ended on twenty four sorry fourteenth Jan twenty twenty? कौन सा डिसकंटिन्यूड हो चुका था? अब डिसकंटिन्यूड की बात है, इसके अपडेट आने बंद हो गए, वैसे आपको मिल जाएगा। करण, आपको टेलीग्राम का नीचे ग्रुप दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, आप उसे ज्वाइन करिए, वहां पर आपको फाइल सेक्शन में पीडीएफ मिल जाएगी। तो कौन सा वर्जन है जो डिसकंटिन्यू हुआ था? वो है विंडो सेवन, ऑप्शन नंबर टू। अभी अगर बात करूं लेटेस्ट वर्जन कौन सा आ चुका है विंडोज का, आपका लेटेस्ट वर्जन आ चुका है विंडो इलेवन। नेक्स्ट, एक्सपी तो काफी पहले ही डिसकंटिन्यू हो चुकी थी, that is near about two thousand five. इनमें से कौन सा ओल्डेस्ट वर्जन है ये आपको बताना है। इनमें से कौन सा ओल्डेस्ट वर्जन है विंडो का वो आपको बताना है। That is window XP. Shubham last में लेता हूं आपकी क्वेरी को, अभी पेपर पे फोकस कर लेते हैं। Which is portable memory device? इनमें से पोर्टेबल मेमोरी डिवाइस कौन सी है? पोर्टेबल का मतलब होता है जिसे एक स्थान पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना आसान है।
वो कौन सी है? वो है आपकी यूएसबी फ्लैश ड्राइव, यानी क्या मतलब होता है पेन ड्राइव्स। तो पेन ड्राइव को आप जेब में डालकर कहीं भी ले जा सकते हो, ठीक है। Next question, computer store temporary data in. Computer जो है वो टेम्परेरी डाटा को कहाँ स्टोर करता है वो आपको बताना है। वेरी सिंपल क्वेश्चन, अगर एग्जैक्टली पूछ लिए तो आपका आता है रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी, जो कि क्या है, प्राइमरी मेमोरी है। तो ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। नेक्स्ट, गूगल हैंगआउट क्या है? What is Google Hangout? Very very important and simple question, अगर आप में से किसी ने भी इसे यूज किया हुआ है, गूगल का प्रोडक्ट है ये। गूगल हैंग जो हैंगआउट है वो किसके लिए यूज होता है ये आपको बताना है। Google Hangout, that is instant messaging and video chatting platform. Option number one आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। Next, in third generation computing which technology was used? Third generation में कौन सी टेक्नोलॉजी का यूज होता था वो आपको बताना है थर्ड जनरेशन में। Very simple question, third generation में यूज होता है इंटीग्रेटेड सर्किट का, ठीक है। ट्रांजिस्टर है, ये सेकंड जनरेशन है जो आरआरबी पीओ में पूछा गया था ये क्वेश्चन। मैंने आरआरबी पीओ का पेपर भी करवाया है, आप उसे चेक कर सकते हैं वीडियो सेक्शन में जाकर। और वैक्यूम ट्यूब ये आपका फर्स्ट जनरेशन में है। Next, web pages are developed in which language? Web pages को कौन सी लैंग्वेज में बनाया जाता है या उसकी डिजाइनिंग के लिए कौन सी लैंग्वेज यूज होती है? That's great Gagan. Web pages are developed in which language? आपका सही उत्तर होगा HTML, hyper text markup language, ठीक है। ASP that is a programming language, active server pages, XML extensible markup language. That's great Gagan, Vivek. Next, IPv4 का साइज बताना है आपको कितना है। IPv4 का साइज बताना है आपको।
तो IPv4 है आपके 32 बिट के जी। अगर IPv6 पूछ ले, ये कितने के होते हैं साइज के? 128 बिट्स के होते हैं। IPv4 के अंदर चार पार्ट होते हैं, कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट होता है, आपने जरूर देखा होगा, डॉट से आपके अलग होते हैं। ये है IPv4 का example. Next, first generation computer used which tool to input data? Very very important question, करवाया हुआ है जनरेशन के अंदर आप। फर्स्ट जनरेशन में डाटा को इनपुट करवाने के लिए कौन से टूल का यूज किया जाता है? उसके लिए हम यूज करते हैं that is punch card. Option number two is the right answer. Punch card का यूज करते हैं। नेक्स्ट, इन बाइनरी वैल्यूज को आपको ऐड करना है, क्या आंसर आएगा? इन बाइनरी वैल्यूज को आपको ऐड करना है, क्या आंसर आएगा? बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन पूछा था ये ऐड करने के लिए। इसको ऐड करोगे zero plus one one, zero plus one one, one one, ये आपका आंसर निकल गया। Normal question, option number three आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर आप Unacademy प्लस पर आना चाहते हैं किसी भी प्लेटफॉर्म के लिए, बैंक के आपको ये Subscription प्राइस दे रखे हैं, ER10 code use करोगे तो आपके प्राइजेस हैं वो कम हो जाएंगे, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और किसी भी कैटेगरी के लिए like banking, SSC, railway, CET, IIT, किसी के लिए भी आप प्लस Subscription चाहती हैं तो ER10 code use कर सकते हैं। How to add watermark in MS Word. MS Word में वाटरमार्क ऐड करने के लिए जो मेन्यू है वो आपको बताना है कौन सा है। वाटरमार्क ऐड करने के लिए मेन्यू कौन सा है वो आपको बताना है। That is page layout. Option number three is the right answer. Design tab भी बोलते हो इसे आप, ये ध्यान रखिएगा। अगर पेज लेआउट ना दिया जाए तो डिजाइन टैब भी आप कवर कर सकते हो वाटरमार्क के लिए। Maximum are wrong here, insert नहीं, वाटरमार्क पेज लेआउट में maximum wrong here. Next, which of the following is application software. इनमें से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन सा है वो आपको बताना है। अगेन सिंपल क्वेश्चन, इनमें से एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन सा है तो वो है आपका MS Excel. Option number two आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। Next, which tool is use to create forms, या फिर अगर आपसे सर्वे पूछ ले तब भी आपका यही आंसर होगा। फॉर्म्स या फिर सर्वे को क्रिएट करने के लिए किसका यूज होता है?
तो वो है आपका Google form. Option number three is the right answer. Google form, survey या फॉर्म, आपसे कई बार कई वेबसाइटों पर फॉर्म भरवाया हो गया होगा आपकी इंफॉर्मेशन लेने के लिए, तो that is Google form, not Google sheet. Google sheet as a Excel काम करता है, स्प्रेडशीट प्रोग्राम है ये, ठीक है। गूगल इनपुट टूल आपकी नॉर्मल, जैसे आप इंग्लिश में टाइपिंग करो उसे हिंदी में कन्वर्ट कर देता है, वो इनपुट टूल होता है। Next, which of the following is not a proprietary of ROM और रैम? इनमें से कौन सी रोम या रैम की प्रॉपर्टी नहीं है, वो आपको बताना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये भी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था लास्ट ईयर। कौन सी रोम या रैम की प्रॉपर्टी नहीं है, तो वो है आपका मालिएबल। मालिएबल का मतलब होता है लचीला, रबर की तरह आप उसे खींच नहीं सकते। That is a hardware thing. Next, touch pad in laptop is input और आउटपुट। यह क्वेश्चन आसान बना दिया, डैश रखना था। तो टच पैड ये माउस की तरह काम करता है आपका, तो माउस हमारा क्या है, इनपुट डिवाइस। ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। Next, a computer without storage memory is, वो कंप्यूटर जिसकी खुद की कोई ना तो स्टोरेज यूनिट होती है और ना ही उसकी कोई क्या होती है, प्रोसेसिंग यूनिट होती है। That is the combination of only keyboard and screen. Hint मिल गया होगा, उसे क्या बोलते हैं हम, डम्ब टर्मिनल बोलते हैं। Option number two is the right answer, dumb terminal बोलते हैं हम उसे। नेक्स्ट, मैक एड्रेस क्या है, किसके लिए यूज होता है? मैक एड्रेस किसके लिए यूज होता है? तो देखिए एड्रेस आपके मेनली दो टाइप के होते हैं। एक होता है आपका फिजिकल एड्रेस जो कि परमानेंट होता है, जिसे आप बोलते हो मैक एड्रेस, जिसकी फुल फॉर्म होती है मीडिया एक्सेस कंट्रोल एड्रेस।
दूसरा आपका लॉजिकल एड्रेस होता है जो कि चेंजेबल होता है, उसमें आ जाता है IP address, internet protocol address. तो यहां पर आ जाएगा मैक एड्रेस, ये आपका क्या है, फिजिकल एड्रेस। ये भी पूछा जा सकता है कितने बिट का होता है, तो मैक एड्रेस होता है 48 बिट्स का। और आईपी एड्रेस मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, IPv4 32 बिट्स का, IPv6 128 बिट्स का। नेक्स्ट, जीरो और वन आर डैश इनपुट, कौन से इनपुट हैं ये आपको बताना है। काफी सिंपल क्वेश्चन, मैक्सिमम को पता होगा इसके बारे में। जीरो और वन आर डैश इनपुट, तो ये है आपके digital. Option number two is the right answer. Next, which of the following is a fraudulent activity of acquiring the sensitive information by use of fake identity during electronic mail? क्या आएगा आंसर? ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, काफी सिंपल क्वेश्चन है क्योंकि एक टर्मिनोलॉजी दे रखी है जिसे आप यहां पर कवर कर सकते हो। मेल, मेल से आपका जो हैकिंग है वो क्या कहलाती है, वो कहलाती है phishing. Option number four is the right answer. उसे हम क्या बोलते हैं, फिशिंग बोलते हैं। Next question, computer network for sharing information with an organisation to other organisation. वो नेटवर्क जिसमें आप किसी कंपनी के प्राइवेट नेटवर्क को शेयर कर सकते हो उसे क्या बोला जाता है? प्राइवेट नेटवर्क को शेयर कर सकते हो उसे क्या बोला जाता है? तो शेयरिंग के लिए हम यूज करते हैं एक्स्ट्रा नेट को। और किसी कंपनी का खुद का प्राइवेट नेटवर्क उसके लिए क्या कहलाता है? इंट्रानेट कहलाता है। और इंट्रानेट को अगर आप शेयर कर दोगे तो वो किस कैटेगरी में आ जाएगा? एक्स्ट्रा नेट पे आ जाएगा। ठीक है। Next, which is used in search engine for relevant result and submit data in search engine index. Website के डाटा को वो कैप्चर करेगा और डाटाबेस में एंट्री करेगा, उसके लिए किसका यूज होता है वो आपको बताना है। तो यहाँ दो आंसर है, गलती से दो आंसर आपके यहाँ पर कंसिडर हो रहे हैं, तो दोनों मैं बता देता हूँ। मे बी मेरी तरफ से गलती, आपके कहलाते हैं स्पाइडर या क्रोलर, ये दोनों सही हैं आपके, उसे हम स्पाइडर या क्रोलर बोलते हैं।
स्पाइडर या क्रोलर बोलते हैं, ठीक है। Next question, which operating system used in mobile portable device? Mobile के अंदर कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम यूज किया जाता है? ऑप्शंस में से आपको बताना है। एक्स्ट्रानेट तो नॉर्मली शेयर कर रहे हो, शेयर कर रहे हो, है ना। वीपीएन तो क्या है, किसी दूसरे प्राइवेट नेटवर्क से जुड़ जुड़ रहे हो, आपका नेटवर्क वहां बंद हो जाएगा, दूसरे का आईपी एड्रेस मिल जाएगा, ठीक है। जैसे आपने, आप क्या इंडिया के हो और आप अमेरिका के नेटवर्क के साथ जुड़े, तो आपको इंडिया का यूजर नहीं दिखाएगा, आपको क्या दिखाएगा, अमेरिका का यूजर है कोई, ठीक है। आईपी बदल देता है वो वीपीएन। तो मोबाइल में जो ऑपरेटिंग सिस्टम यूज होता है वो है एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम। एम्बेडेड जो स्पेसिफिकली टास्क को डिजाइन करने के लिए बनाए जाते हैं और एक सिस्टम के अंदर ही रहते हैं, उसे आप चेंज नहीं कर सकते। एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम यूज होता है। अब गूगल का कौन सा मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम जो गूगल के द्वारा मैनेज किया जाता है, दैट इज एंड्रॉइड। एंड्रॉइड है वो गूगल के द्वारा किया जाता है। Address consist of two type, one is IP and another. Simple question हो गया। अब एड्रेस के आपको टाइप बताए थे, एक होता है आईपी एड्रेस, दूसरा कौन सा होता है? बिल्कुल, अब जरूरी थोड़ी ना एक ही में ही यूज होगा गगन। आईपी एड्रेस कार के लिए यूज होगा और कहीं यूज नहीं हो सकता, ठीक है। दूसरा है आपका फिजिकल, जिससे आप मैक एड्रेस भी बोल देते हैं। Next, for retrieving and storing data हम किसका यूज करते हैं in DBMS? For retrieving and storing data हम डीबीएमएस में किसका यूज करते हैं? That is SQL, known as structured query language, known as structured query language. अब यहां पर कुछ क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। Enigma machine in World War Second used for, अब ये क्वेश्चन पूछा गया था आपसे अनिग्मा के बारे में, तो मैं बता दूं वर्ल्ड वार सेकंड के अंदर आपके डाटा ट्रांसफर करने के लिए, कोडेड डाटा ट्रांसफर करने के लिए इसका यूज किया गया था। इसके बारे में डिटेल दे देता हूं मैं आपको। ट्रांसमिट कोडेड डाटा के लिए यूज किया गया था। Enigma machine is cipher device developed and used in early to mid twentieth century to protect commercial, diplomatic and military communication. फिर आपका एक क्वेश्चन पूछा गया था, लेटेस्ट विंडो ब्राउजर और वर्जन, तो दोनों आपको यहाँ पर बता देता हूँ। विंडो ब्राउजर कौन सा है माइक्रोसॉफ्ट का, वो है आपका Edge, Microsoft Edge. Internet Explorer आपका क्या हो चुका है, डिसकंटिन्यूड हो चुका है, अब माइक्रोसॉफ्ट एज नाम से मिलता है आपको बाय डिफॉल्ट। और वर्जन आपका तब जब पेपर आया था तब था विंडो टेन, लेकिन अब कौन सा है, विंडो इलेवन, क्योंकि पेपर हुआ था ये फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी में, आपका अभी जून जुलाई में आपका नया वर्जन आ चुका है विंडो इलेवन, ठीक है। और आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था, step for saving Word file into PDF. किसी भी वर्ड फाइल को पीडीएफ में कन्वर्ट करने के लिए आपका क्या स्टेप फॉलो किए जाते हैं। तो यहाँ पर क्या करना होता है, सबसे पहले आपको फाइल मेन्यू में जाना है, सेव एज पे क्लिक करना है और वहां पर ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है सेव एज पीडीएफ। तो आपका क्या हो जाएगा, पीडीएफ में वो आपकी सेव हो जाएगी। दीज आर द स्टेप जिसमें आप वर्ड को पीडीएफ में क्या कर सकते हो, सेव कर सकते हो। एंड मोडम के ऊपर एक क्वेश्चन आया था, मोडम के फंक्शन क्या है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं मोडम का सारा ही हम थ्योरी में पढ़ते हैं। क्या होता है मोडम, मॉड्यूलेटर, डीमॉड्यूलेटर। मॉड्यूलेटर का काम क्या होता है, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में बदलना, और डीमॉड्यूलेटर का काम क्या होता है, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में बदलना। ये किससे जुड़ा हुआ होता है मोडम? मोडम आपका एक साइड से तो जुड़ा होता है आपकी फोन लाइन से, दूसरी तरफ ये जुड़ा होता है आपके कंप्यूटर से, और कंप्यूटर के कौन से पार्ट से, एनआईसी से, that is network interface card, इससे ये जुड़ा हुआ होता है। अब आपके कितने मार्क्स बनते मुझे जल्दी से बता दो, अगर आपके पास से पेपर आता तो। अगर आपके पास ये पेपर आता आपके कितने मार्क्स बनते, जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दो। आउट ऑफ फोर्टी आप कितने मार्क्स बनाते, ठीक है, जल्दी से मुझे कमेंट करिएगा। और सेशन को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना जिसने भी नहीं किया हुआ। रेगुलर बेसिस पर आपके यहाँ पर सेशन आ रहे हैं तो इसे आपको कवर जरूर करना है, प्रॉपरली टारगेट करना है। और उतनी देर में आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जल्दी से कमेंट करिएगा आपके मार्क्स मुझे।
ग्रेट। तो टॉप Educator के द्वारा Unacademy पर 22 सितंबर से बहुत सारे नए बैच शुरू हो रहे हैं जिसे आप कवर कर सकते हो। And this is the best platform for bank exam preparations. ये आपके बैच डिटेल आपको मिल जाएंगे, Ranveer batch, Ranvijay CT batch and strong lineup of batches. मेरा भी गुरुकुल बैच आ रहा है जिसे आप कवर कर सकते हो, कल से नया आपका शुरू होगा। एंड आस्क के डाउट फीचर आपको देखने को मिल जाता है, कोई भी क्वेश्चन आपका डाउट में है आप उसकी फोटो खींचकर एक क्वेश्चन पे क्रॉप करके आप इसे कवर कर सकते हैं। एंड गगन, आपको मैं बता दूं, पीओ का मेमोरी बेस्ड पेपर भी आपको वीडियोस में मिल जाएगा, वीडियो सेक्शन में जाइएगा चैनल की, वहां पर आपको वो भी मिल जाएगा। और Unacademy कॉम्बैक्ट एग्जाम है आपका, हर संडे होता है, जिसमें आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगी। जो भी टॉप 3000 रैंकर आएंगे उनको वहां पर चांस मिलेगा डिस्काउंट लेने का, Unacademy प्लस पर आने का। तो इसके लिए आप कवर करना चाहते हो तो एंड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप रजिस्टर कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। ER10 code use कर सकते हैं। एंड वैष्णवी मैं करवा चुका हूं पीओ का, लास्ट वीक मैंने करवाया था, आप प्लीज वीडियो देखिए, ठीक है, आपको मिल जाएगा वो भी। और ये आपके ऑफर्स हैं, अगर आप Unacademy प्लस पर आना चाहते हो, कंप्लीट आप बैंकिंग के लिए प्रिपेयर करना चाहते हो, तो इन ऑफर्स को लेने के लिए, इन प्राइजेस पे लेने के लिए आप कोड यूज कर सकते हो ER10, वो आप कोड यूज कर सकते हो। तो now all set, let's crack it. अच्छे से आपको हर एक बात समझ में आ गई होगी, प्रॉपरली आप कवर कर चुके होंगे। एंड ये आपका कोड है ER10 जिसकी मैं बात कर रहा था। तो पीयू का पेपर भी आपको मैंने दे दिया है, और एक मैंने पोल जनरेट किया है चैनल पे, उस पोल को में भी पार्टिसिपेट कीजिएगा और मुझे बताइएगा कल की क्लास कौन सी चाहते हो आप, टॉप 75 शॉर्टकट की फॉर आरआरबी या फिर ओएसआई मॉडल का थ्योरी, आप क्या चाहते हो कल की क्लास में, आप मुझे पोल में पार्टिसिपेट करके जरूर बताइएगा। चैनल पर पोल क्रिएट, आपका पोल क्रिएटेड है। पीओ पेपर कवर कर सकते हैं, प्लेलिस्ट देख लीजिएगा, आपको सारे टॉपिक वाइज क्वेश्चन सीरीज मिल जाएगी जो मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। और साइड बाय साइड चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Thank.